नमस्कार दोस्तो स्वागेता है सभी का मेरे यूटू dime channel जिकेपाट साला में दोस्तो आज हम बात करेंगे जो मार्क्स का वीडियो number 6 जिसमें बात करेंगे राज्ये के समंदी जो विचार है मार्क्स के वह इसके लाव जो विचारदारा के बारे में मार्क्स क्या कहता है और साथ ही जो क्रांती सिदान्त दिया हुए क्रांती के समंदित जो विचार है मार्क्स के उनके बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं मार्क्स का क्रांती सिदान्त तो देखो मार्क्स का क्रांति शिदांत हैई मार्क्स के क्रांति में मार्क्स यह कहता है कि वहोम्न दो परकार की वर्ग हम अवेशा से जो वर्ग दियों आघ Pack dose एक कुण सा है कूं पुधी ऑर्वक के खिलाब आन्दूलन किया जाएगा किस और यह जो खत्म करके पुझिवाद को खतम करें कुण शी वस्ता हैगी समाजवाद eto यहाँ दिखो मार्ड के अगर कुरांति स्धान्थ की बात करें तो मार्ड्स दो परकार की क्रांतिया बताता है एक तो बुज़ुबोवा बुर्जुवा क्रांति और एक जो है सर्वहारा क्रांती एक तब बुर्जुवा क्रांती और दूसरी अगर क्रांती की बात करें तो वो है सर्वहारा क्रांती अब देखो दोनों में क्या डिफ्रेंस इसने बताया है वैसे इसकी परिवास अगर क्रांती की बात करें तो माक्स की परिवास आते हैं इंपोर्टेंट द्यान रख़ना कि क्रांगती है जो वो सामाजिक परिवर्तन का अनिवारिय ऐनselves मनं यानि अगर आप कोई भी परिवर्तन लाना चाहते हैं तो उसके लिए क्रांगती करने पड़ेगी बिना क्रांथी के कुछ भी संभव नहीं है क्रांथी करोगे तब ही क्या है देश में जैसे अंग्रेज यहां से गए वही राज करते थे अंग्रेज यहां से गए किस कांड से गए लोगों ने क्रांथी करी उनके खिलाब तो यह नि परिवर्तन हुआ तो समाज में जो तो यहां बात करते हैं बुर्जुवा करांती की सबसे पहले तो बुर्जुवा करांती देखो वो है यह सामन्त जो वर्ग है उसके खिलाब की गई थी बार्ष यह तो मानता ही कि वर्ग जो हमेशा बनते रहेंगे जो अंतिम वहस्ता आएगी जो सम्मेवाद उसमें वर्ग कोई नहीं रहेगा वर्ग क्या रहेगा उसमें राज्य विहीन होगा तो वर्ग अपने आभी क्या हो जाएंगे खतम हो जाएंगे तो यहां जो वड़ती यानि कौन सा यूग फिर अस्तित्व में आया पुंजिवाद ने एक घृतम हुआ दूसरा यूग स्तित्व में आगया यानि वर्ग तो फिर भी चलते रहे यहां पुंजिवाद आ गया यह बुर्जुवा करांती यह है इसकी समाप्ती किसके सामंत वर्ग की समाप मजदूर वर्ग है तो यह बुर्जुवा करांथी है कि इसके लिए क्वोग को काल मार्स को स्लोगन एक तर्व फ्रांस की क्रांथ आती है कि रई क stack ऐसे देता है और दूसरी यांक 한ी आती है सर्वाहारावर्ग की करांती अब सर्वाहारावर्ग यानि जो देनिक मजदूरी करके अपना क्या है जीवनियापन कर रहा है तो सर्वाहारावर्ग की अगर बात करें तो इसने किसके खिलाब पुंजी पतियों की खिलाब करांती करी यानि पुंजी वाद के खात्मे के लिए सर्वाहरा वर्ग ने यानि जो सर्मिक वर्ग उसने क्या है करांती यहां करी थी अब देखो एक वर्ग खतम होगा यहां पुंजी वाद अगर खतम होगा खतम होने पर कौन सा यूग अस्तित उसमें सरवहारा वर्ग है वो पुंजीपतियों के ऊपर क्या करेंगे राज करेंगे तो यह अवस्ताइं किया यहां तक चलती रहती है जो मार्षवाद अपनी पांच स्टेज बताता है उसके बाद नेक्स्ट फर्दर स्टेज आती है उसमें यह कहता है कि इन सभी वर्गों का जो समापन होगा वो कब होगा जो अंतिमवस्ता राज्य यह कहें कि समाज प्राप्त कर लेगा और अंतिमवस्ता कौन सी है वो है समयवाद अंति महुस्ता का मतलब कि यहां राज्य विहीन कोई राज्य नहीं होगा वर्ग विहीन कोई वर्ग नहीं होगा यानि ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी खतम हो जाएंगी तो ये मोड़ा मोटी मार्क्स के करांति का सिद्धान दाता है दो परकार की करांतिया बताता है तो बुर्जु अकरांती एक सर्वहरा करांती ये की गई थी सामंतवर्ग के खिलाब ये की गई थी पुंजी उपतियों के खिलाब इससे जो जनम हुआ वह वह पुंजी वाद का सामंतियों की क्या होई खात्मा इससे जो उत्पति हुई वह किसकी हुई समाजवाद की और ज ये तो थे किस से समंदित क्रांती समंदित विचार अब बात करते हैं कि राज्य समंदित विचार मार्स के क्या कहते हैं कि राज्य समंदित विचार कि राज्य समंदित विचारों के अगर बात करें तो मार्स ये कहता है कि राज्य तो एक तरह से क्या है सोशन का यंतर है कि यहां मार्स की बात करें को मार्स जो राज्य को एक सोशन का यंतर बताता है थोड़ा ध्यान रखना सोशन का यंतर यह है राज्य समंदी विचार तो राज्य को मार्स एक सोशन का यंतर बताता है मार्स यह कहता है कि समाज में जो वर्ग की जो इस्तितियां चली आ रही है यानि दो वर्ग बने हुए हैं तो यह एक वर्ग तो हो गया सोशक वर्ग और दूसरा जो वर्ग हो गया वो हो गया सोशित वर्ग सोशक वर्ग वो जो सोशन कर रहा है जिनका सोशन किया जा रहा है वो होगे सोशित वर्ग तो मार्ग से कहता है कि यह जो सोशक वर्ग है यह राज्य की सारी चीज़े यानि राज्य द्वारा जो भी सुईदाय उप्लब्द करवाए जा रही है राज्य की द्वारा चाहिए सीरब और सीरप क्या है सोशन करने के लिए सोशित वर्ग के उपर राज करने के लिए यानि मर्ज सीदा सा यह कहता है कि जो सोशक वरग है राज्जे को एक तरह राज्य की जिसी आरो इसकि के अंदर है इसे ने नहीं जो पुन्जी पत Mayo ये राज्यक के मार्स यह कहता है कि अगरहे सो चिए गुन क Tianumm एक उस सिर्मीर में सोसीतं अजब कि गरहे करेगा तो उसके बाद पुझिवाद की खात्म होगा और एक नए अवस्तित्म अस्तितों में आएगी समाजवाद ओर समाजवाद नहीं अवस्त' साम्मेवाद साम्मेवाद जिसमें राज्य का क्या हो जाएगा लोप हो जाएगा राज्य जैसी कोई चीज इसमें नहीं रहेगी यहां कौन सी चीज रहेगी सिरफ और शिरफ एक समाज रहेगा जिसमें क्या होंगे सब बराबर होंगे यह मार्स कहता है कि राज्य जैसे अवस्ताँनी और राज्य नहीं होंगी तो झो वर्ग है वो भी क्या इसमे नहीं वर्ग भीहिन्व हो जाएगी राज्ये वहिन्व जाएगी यह राज्य-समंदी विचांद किसके काल माक्स उखे Cornstein Ryn है हर वेक्ति को छोड़ों से हर पार्टी जैसे बात करें तो कोई पार्टी कोंड सी वीचार दारों को अब ही जो मुद्दा चल रहा है आरसी वाला तो यह भी आप सब समस्क्रें हो इसमें होगा डीप बताने की खैसे प्रबावित होता है लोग बाग जैसए बीजे पी विचारदार अलग तो लोग उसालग से प्रबावित हैं लग वाग किसी पर्टीकुलर के से कम तैना लोग बाहित हैं दो लोग उसे प्रबावित bety पेना सीर्फ और भीचा कशेई तारा विचारधारा है तो यही बात मार्क्स कहता है कि विचारधारा जो कंसेप्ट है विचारधारा का मतलब है कि पर्टिकुलर ये भी क्या है एक तरशे पुंजी पतियों की द्वारा ही क्या है बनाई हुई है यानि ये विचारधारा जैसा कंसेप्ट है न पुंजी पतियों द करूए है उसको विचार धारə के माध miljem से क्या है एक जाड में अखर साल फिर उचे गशार की हैं मिधिया के गवश्य ही तो गलत करती है टो एक अगर दिमाग में ऐसा फितोर कि वास्ता में जो हो रहा है वो सही हो रहा है तो ये विचारदारा क्या है मार्क्स के नुशार एक तरह से क्या है वैदता परदान करना किसी भी गलत चीज को वही पुंजी पती है पुंजी पतियों ने जो भी गलत काम की उसको वेद्धा परदान करने के लिए क्यां विचारदारा का सहारा लेते हैं तो यानि एक तरह से दिमाग फितूर बढ़ देते हैं यानि false चीजें वह ज्यादा बढ़ देते हैं तो इसलिए तो आप मिध्याज़ छूटी चैना जलं को जागरित किया जा रहा है लेकिन ऐसा नहीं होता ह DAY सही निकलवाने के लिए और अपनी रस्ता सापaste करने लिए पुंजी पति दुर्णों को उसको नाम दे देते हैं पुंजी पती देते हैं बोला यह विचारदर है और जो सर्मिक वर्ग है वो उनका अनुसरण करता रहता है तो इसमें और कोई ज्यादा डीपली है नहीं और कोई मार्स के जो विचार एक देखो वर्ग संग वर्ग चेतना से संबन्दित विचार आते हैं वर्ग चेतना के बारे में देखो मार्स के विचार वो हैं कि वर्गों के बीच जो मजदूर वर्ग नाजागरित होगी तो फिर उसके बास क्या है वो पुंजी पत्यों की हिलाब अंदोलन करेंगे और एक नई अवस्ता क्या है यहां वो अपने अस्थितों में लाएंगे यानि जो सोचन हो रहा है उनका उनके खिलाब तो वर्ग चेतना के बारे में हमने जो पुराने इसके अलावाज के जिसे मानमवादी चिंतन के बारे में बात कर और कई बाते आती है लेकिन जो मैंन मैं जैसे बात करें एक्जाम के पॉइंट उपीश है वो तो सारी इंक्लूड इसमें हैं च्छै वीडियो यह हैं इनका में डिक्स्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगा और वैसे प्लेलिस्ट में अलक्सेस के बणा रखें मार्क्सवाद तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें शेर करें अपने दोस्तों की साथ कमेंट करें और चैनल के उपर आप नहीं है तो चैनल को सबस्क्राइब दूरूर करें थैंक य दोस्तों, जैहिन जैवारत!